Hi guys welcome back to my channel Rimjhim Singh vlog आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ माई एनॉमली स्कैन रिपोर्ट अगर आप लोगों ने मेरा लास्ट वीडियो देखा होगा pregnancy रिलेटेड जिसमें मैंने शेयर किया था कि आने वाले कुछ डेज़ में मेरे एनॉमली स्कैन होने वाले हैं तो वो एनॉमली जो स्कैन है वो हो चुका है और मैं उसी की एक्सपीरियंस एंड उसी के रिलेटेड ये वीडियोस होने वाली है। सो, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूँ अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब फटाफट से जाके पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे ही मोर कंटेंट के लिए आप लोग इस चैनल पे कमेंट करके मुझे एडवाइस दे सकते हो कि मुझे अगली कौन सी वीडियो बनानी चाहिए। सो, बिना कोई डिले किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आ, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूँ मेरा एनॉमली स्कैन हो चुका है और ये स्कैन मेरा 19 वीक्स में हुआ था और यूजुअली जो एनॉमली स्कैन होता है वो एटीन टू ट्वेंटी वीक्स में होता है। तो इसी बीच ये मेरा स्कैन हुआ था। मेरी जो रिपोर्ट्स आई है वो नॉर्मल आई है कोई प्रॉब्लम नहीं है everything is all okay so मैं आप लोग के साथ सबसे पहले तो शेयर करना चाहती हूँ कि एनॉमली स्कैन होता क्या है। फ़िज़िकल ग्रोथ कोई डिसऑर्डर्स हैं फिज़िकली या फिर हैंडीकैप है कोई बीमारी है तो वो सारी चीज़ें इस स्कैन में डिटेक्ट की जाती है। तो बेसिकली ये जो स्कैन है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि स्टेज पे मालूम भी पड़ता है कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं ना है। जैसे कि मैंने आपको बताया हैंडीकैप है या फिर कोई बीमारी है या फिर ग्रोथ बराबर नहीं है सो ये सारी चीज़ें इसी में डिटेक्ट की जाती है। नाइन्टी परसेंट इसी में हो जाता है टेन परसेंट बाई जब डिलीवरी होती तब मालूम पड़ता है कि कोई प्रॉब्लम है या नहीं। बट मोस्ट ऑफ़ दिस इसी में आपका क्लियर हो जाता है। सो, ये स्कैन जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो प्लीज़ जो भी प्रेग्नेंट लेडीज़ है इसको स्किप मत करिएगा। ज़रूर से एनॉमली स्कैन करा लीजिएगा। सो, अब रही बात इसकी कॉस्टिंग की कि ये एनॉमली स्कैन जो है वो ऑलमोस्ट कितनी कॉस्टिंग होती है। तो है कि ये एनॉमली स्कैन एक्सपेंसिव है या फिर चीपर है। सो, अब तक जितने भी सोनोग्राफी मैंने किए हैं उसमें सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव सोनोग्राफी मेरा यही रहा है anomaly scan. So it cost me around somewhere three thousand rupees का मुझे कॉस्टिंग हुआ था। अगर आप लोग एनॉमली स्कैन चेक करना चाहते हो तो ये ढाई हज़ार से लेके डिपेंड करता है कि आप कौन से हॉस्पिटल से करा रहे हो। अगर ज़्यादा एक्सपेंसिव है तो it goes up to four thousand also that I really don't know but yes ढाई हज़ार रुपये से शुरू हुआ था। अब तक का मेरा सबसे एक्सपेंसिव सोनोग्राफी यही था एनॉमली स्कैन जो कि थ्री थाउज़ेंड रुपीज़ था। सो, है कि ये एनॉमली स्कैन कौन से मंथ में होता है? तो ये फिफ्थ मंथ में होता है। फिफ्थ जैसे कि वीक्स की अगर हम बात करें तो 18 टू 20 वीक्स के बीच में ये एनॉमली स्कैन होता है। एनॉमली स्कैन में क्या हम पता लगा सकते हैं? बेबी का gender whether it's a girl और बॉय तो कितने लोगों को पता है ये वीडियो यहीं पे पॉज कर दीजिए और कमेंट सेक्शन में जाके मुझे कमेंट करके बताइएगा कि कितने लोगों को पता है एनॉमली स्कैन में बेबी का Gender Reveal किया जाता है या नहीं। आई I mean mean, हम चेक कर सकते हैं या नहीं। सो, ठीक है तो मैं बताना चाहती हूँ एनॉमली स्कैन में किसी भी तरह का Gender Reveal नहीं होता है। डॉक्टर आपको सोनोग्राफी करते वक्त दिखाते तो हैं see this is the hand legs stomach heart beat everything वो शो करते हैं। बट बेबी का जेंडर से कोई रिलेशन नहीं होता है, कुछ भी नहीं दिखता है। एंड ना ही आप एनॉमली स्कैन में पता लगा सकते हो whether it's a बेबी गर्ल और बॉय। डेफिनेटली डॉक्टर्स बता, डॉक्टर्स को तो पता चलता है, but as a patient, as a pregnant lady we can not find that. जो भी रिपोर्ट्स आती है उसमें भी नहीं शो करता है, कुछ नहीं शो करता है। सो एनॉमली स्कैन में कोई भी Gender Reveal नहीं होता है। सो इट्स अ मिथ कि एनॉमली स्कैन में आप ऐसा देखोगे तो Gender Reveal होगा, वैसा देखोगे तो Gender Reveal होता है। No, nothing is been there mention. Okay, so ये रहा video about the anomaly scan. I hope आप लोगों को ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा और अगर आप लोग को मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा एंड आपके फैमिली में जितने मेंबर्स हैं सभी को ये वीडियो भी शेयर कर दीजिएगा। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।